दोस्तों, कहते हैं मन एक ऐसी ज़मीन है जहाँ जैसी मानसिकता का आप बीज बोएँगे वैसा ही फल आपको प्राप्त होगा। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय हिंद। दोस्तों, मैं हूँ मुकेश और आप देख रहे हैं YouTube channel Realise Nature 2025। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि किस तरीके से आप अपने घर पर बीजों को आसानी से तैयार कर सकते हैं ताकि उनको इस महीने में यानी कि फरवरी में आप उनको अपने टेरेस गार्डन में लगा सकें। दोस्तों, इसके लिए मैंने इस्तेमाल की है सीडलिंग ट्रे, जिसको आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं, और ये मैंने लगाया है कोकोपीट में। जितने भी बीज हैं मैंने सभी को कोकोपीट में लगाया है। और इस बार मैंने ये देखिए, ये है एक सप्ताह बाद का रिजल्ट। तो दोस्तों, मैं बता रहा था कि इस बार मैंने खीरा, ककड़ी, कद्दू, लौकी, तरबूज, खरबूज और भी कई तरीके के बीज उगाए हैं और उनका रिजल्ट ये आप देख रहे हैं, लगभग आठ से दस दिन के बाद का उनका रिजल्ट है। और कुछ बीज को जो नन्हे पौधों के रूप में अब तैयार हो गए हैं, मैंने सेपरेटली शिफ्ट भी कर दिया है। ये देखिए दोस्तों, ये है लौकी। इसको लगाइए इस तरीके से और हल्के हाथ से दबाना है। और ये देखिए कुछ और भी इधर ग्रो बैग्स हैं, तो इनमें भी मैंने कुछ बीज लगाए थे। देखिए दोस्तों, कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये नन्हे पौधे। तो दोस्तों, यदि वीडियो ये आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। दोस्तों, यदि कोई और रिलेटेड जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट में आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपको सही रिप्लाई उसका दे सकूं। देखिए दोस्तों, इस तरीके से पौधे तैयार होने के बाद में आपको उन्हें बहुत ही आसानी से इस तरीके से निकालना है सावधानी पूर्वक। और निकालने के बाद में अब आप कर सकते हैं इनको किसी भी बड़े प्लांटर में अलग शिफ्ट। और मैं इन दोनों खीरे के पौधों को देखिए लगाने वाला हूँ इस प्लांटर में, और ये साइज में काफ़ी बड़ा है तो इसलिए मैं इसमें कम से कम दो खीरे के पौधे लगाने वाला हूँ। देखिए कितनी अच्छे से रूट डेवलप हो रही हैं। तो दोस्तों, कोकोपीट में उगाने का यही फ़ायदा है कि इसमें जो रूट हैं वो आसानी से निकल जाती हैं और नमी बनी रहती है, इसलिए बीज जल्दी जर्मिनेट हो जाते हैं। देखिए दोस्तों, इसको इस तरीके से आप मिट्टी के अंदर लगा देंगे और हल्के हाथ से चारों तरफ़ से दबा देंगे। बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है क्योंकि यह अभी बहुत ही नाजुक है, जो पौधा है बहुत नाजुक है अभी। ज़्यादा ज़ोर से प्रेस करेंगे तो इसकी रूट या इसका स्टेम भी टूट सकता है। और दोस्तों, इसके बाद हमें लगाना है पानी। एज़ यूजुअल कोई भी पौधा लगाते हैं तो उसके बाद में हल्का हल्का पानी ज़रूर देना चाहिए। छोटे पौधे हैं तो हल्का और बड़े पौधे हैं तो उनको भरपूर पानी दें। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आप भी अपने टेरेस गार्डन में इस बार बहुत सारी सब्ज़ियाँ लगाने वाले हैं। दोस्तों, मेरे साथ बने रहिए और वीडियोस को देखते रहिए, शेयर करते रहिए, लाइक कीजिए और चैनल यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे साथ बने रहें Realise Nature 2025 पर। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।